आज का अपना टोपिक है रब्बर, रबबर में सबसे पहले आपन देखते हैं, नेचुरल रबबर, नेचुरल रबबर क्या होता है? तो जो प्राकतिक रपर है वो रबड का एक पेड़ होता है हीविया बेसिलेंसिस उसके लेटेक्स से अपने को प्राप्त होता है हीविया बेसिलेंसिस एक क्या है ट्रोपिकल प्रांट है तदा इससे एक वाइट कलर का लेटेक्स या दूद्या लेटेक्स प्राप्त होता है अब इस जो रबड के पेड है उसमें क्या करते है चीरा लगा कर दूर जैसा पदार्थ निकाला जाता है जो क्या कहलाता है अब देखो इस लेटेक्स में क्या होता है 30-60% तो क्या होता है रबड होता है 0.3% प्रोटीन होती है और 0.25% क्या होता है सुगर होता है ठीक है तो यह हो गया नेचुरल रबड क्या होता है हीवया ब्रैसलेसिस के लेटेक्स से मिलता है अपने को लेटेक्स में क्या क्या होता है 30-60% तक रबड होता है 0.3% प्रोटीन होती है और 0.25% क्या होता है सुगर होता है अब नेक्स्ट जो स्टेप है वो है प्रोसेसिंग ओफ रबड यानि रबड की प्रोसेसिंग कैसे की जाती है सबसे पहले क्या करते है जो लेटेक्स अपने को मिला है उसको क्या करेंगे सबसे पहले टंकियों में उसको क्या कर लिया जाता है भर लिया जाता है फिर उस लेटेक्स में क्या मिला दिया जाता है उस लेटेक्स में फिर पानी मिला दिया जाता है पानी मिला के उसको क्या करेंगी थोड़ा सा टनुकरit करेंगे अब कणूकरit करने के बाद क्या मिला देते हैं forming गैसीड यर एसनिटि गैसिक मिलाकर क्या किया जाता है उसको स्कंदित क्या जाता है स्कंदित करने से प्रबबबबबबबब सकंदित पर उपर आ जाता है सत्य पर उपर आ जाता है कुछ समय पश्या टंकियों में रबड की स्पंजी पटियां उड़ जाती है पटियों को रोलर के बीच दबा कर उनसे क्या निकाल लिया जाता है जल उनसे निकाल लिया जाता है तथा जो अपने को कोई घुलम मिला है उसको अलग-अलग आकार में विविन आकार में अपन चेंज कर लेते हैं रबड को फिर क्या किया जाता है सुखाया जाता है सुखाने की भी दो तरीके होते हैं एक तो स्मोक में और दूसरा पन क्या करें जो वाई हो है उसमें सूसके करें लेटेक्स सो मिल गया जो नीचे जो पदार्थ बसता है उसको क्या कहते हैं सीरम कहते हैं यानि इस प्रोसेस में क्या होता है सबसे पहले पन क्या कर लेते हैं लेटेक्स में टंक्यों को क्या कर लि इंकान लिया जाता है फिर उसमें क्या मिलाएंगे जल मिलाने के बाद एक सिडिया एसिटी के सिडिया निलाते हैं जिससे वह क्या बन जाता है जिस्से मैं Buaden कॉय घूलम बनने के स्टेहात रबड़ jal भाईने के सबुच्भ न्या बन जाएंगी तक दो स्मॉप में यह क्या करें है जो लाटेक्स पकेज़न के बचारबाली बचार करते हैं औरी हैम सकंदित रभड इसे इसको किस्ट याजाते हैं स्मॉख हाउस में ने जाते हैं जल से मेंगे इसको पाचास की dit क्रहण करते हैं जिससे उसका कलर क्या हो जाएní जाएगा इस प्रकार के रबबड को क्या कहते है है कि अब विये के नदे के कर रंग200 अ mentor क्वरा हो जाता है जो प्राउन uh Healthcare पारigan मार्क इन जो ब्राउनलंग अपने को मिलता है वह कुन सारबड होता है Sophocatori दो बढ़ ह rechts के होता है क्राइप रब़्ड क्रायप रबब्ड में अपन क्या मिला देते हैं स्कंधन से पहले कैं मिला देते हैं 211 पर शुखाया जाता है इससे कौन सा पदाथ मिलेगा पीला ओर यलो और वाइटक दर्बार का जो आपने को रबड मिले हैं वो कौनसा रबड votaês March रबबड तो रबबड के दो प्रकार अपने देख लिए स्मॉक रबबड और क्रेप रबबड ठीक है तो नेक्स्ट अपन देखते हैं इसका संगठन दता सरशना कैस किसका बना हुआ ये होता है संगठन उसरशना देखने के लिए सबसे पहले हैंपन देखते हैं कि पौलीमर्ल क्या होता है पौलीमर्ल वह होता है जिसमें एकलत इकाई-हाiri अपस में क्या करी ये हैं पौलीमराइज होकर किसका निमान कर दिया है भ Dallas का ठीक है एक Greek word है Polys और मन एक से अधिक इकाईया यानि Polymer में क्या होता है बहुत सारी एकलक इकाईया आपस में Polymerize डोकर किसका निर्मान करती है Polymer का एकलक Polymerization की प्रोसेस की दोरा किसका निर्मान करेंगी Polymer का जैसे ये किसका है Athene का है इसका Polymerization होगा तो क्या बनेगा Polythene बनेगी ठीक है तो ये हो गया Polymer क्या होता है अब अपन देखते हैं कि रबड है प्राकर्दिक रबड का संक्टन होता है C5H1N ठीक है इसको किससे बहुत सारी आईसो प्रींग की जो इकाईया है वो अपस में Polymerized रोके क्या बनाती है Polyisoprene Isoprene को HCL के साथ गरम करते हैं तो एक रबड जैसा पतार्थ अपने को मिलता है Isoprene का रासा है निक नाम क्या होता है या यूपेस ही नाम क्या होता है इस पे 2 पे मेथिल है तो क्या हो गया है 2 मेथिल और 1,3 ब्योटा डाई 2 इन है कौन कौन सी पोजिशन पे है 1,1 पे है दूसरा किस पे है 3 पे है तो Isoprene का IUPAC नाम क्या होता है बहुत बार एक्जाम में पोश लिया जाता है Isoprene का IUPAC नेम तो मेथिल कितने पे है सबसे पहले इसकी नमबरिंग करेंगे 1,2,3 और 4 कितने नमबर कार्वन पे मेथिल है दो नमबर पे तो क्या होगा 2 मेथिल 1,3 ब्योटा डाई इन इसको Isoprene भी कहते है यह जब Polymerize होगा तो क्या होगा Polymerization की process में क्या होगा यह वाला बॉंड कहां जाएगा यहां चला जाएगा यह वाला बॉंड दूसरी उनिट में चला जाएगा इस प्रकार Polymerization की process होगी तो यह वाला बॉंड दूसरी उनिट से टेच होगा यह जो था वो यहां आ गया यह वाला अगी दूसरी उनिट के पास चला गया और क्या बन गया अपने पास पोली आइसो प्रीम यहां जो एन अपन ने लिया है एन क्या है दस अजार से लेके कहां तक होता है बीस अजार तक दस अजार से लेके बीस अजार तक जो आइसो प्रीम की उनिट हैं हुँ क्या बनाती है पॉली आईसोपृम या रवबर सब्द conception है सीशोपृम की प्रकार है उसपे भी डिपेंड करता है कि अब देखो आईसोपृम की कायां अगर शिचा करों में जूडती है तो क्या बनता है प्राकरतिक रभड बनता हैं देखो सिस फॉर्म में कैसे कि यह सारे सिस्त्री क्या है एक साइड में है और सारे हैवी ग्रूप्स क्या है एक साइड में है यह वाले यह वाले यह वाले तो यह कौन सा फॉर्म हो गया इसका सिस फॉर्म अगर इस प्रकां से पॉलिम्राइज होती है तो इसको क्या कहते हैं यह क्या होता है प्राकरतिक रबड होता है यह एक को क्या मान लिया एक मॉलिकूल यह क्या हो गया दूसरा मॉलिकूल और यह क्या हो गया तीसरा मॉलिकूल अब यह तीनु मोलेटूल क्या हैं अपस सिस फोर्म में सिस कैसे देखेंगे इसका इसका है रिताएग़ इसका इसका क्या हेवी ग्रूप अगर एक साइड में तो इसको क्या होगा करूंगे अगर यहि कई शीस फॉंप में जुड़ती हैं तो इसको क्या करेंगे ऑनलीपस दूसरा अगर देखो कि अगनाइं क्या हो अगर इस में पार्जार्ओ कि इस फॉंप में जुड़ें अगर 10 विए आज फिरव स्थ खुणद्ड और प्रचा transform में जुटती हैं तो उसको क्या कहते हैं गुटा पर्चा अब एक सेपट़क्रास प्लांट कीजो आज्व है उनके उनका एक्सेड़ कोता है यह रहबड की तरह ही होता है इसमें क्या होता है यह देखो यह दोनों कार्बन अपने ले लिए यह वाला कार्बन यह वाला कार्बन अब ट्रांस्फोर्म कैसे देखेंगे इससे अटेज यह हैवी ग्रूप है इससे अटेज यह हैवी ग्रूप है दोनों ग्रूप हैवी ग्रूप दोनों भारी ग्रूप है वह आपस में क वाला है विक्रोप दोनों किस फॉर्म में है ट्रांस फॉर्म में है तो अगर आइसो प्रिन की काईयां अगर ट्रांस फॉर्म में जुटती है तो अपने को क्या मिलता है गुट्टा पर्चा ठीक है सिस फॉर्म में जुटती है तो प्राकर्तिक रबड मिलता है वो ट्रांस फॉर्म में जुटती है तो अपने को क्या मिलता है गुट्टा पच्चा तो ये अपना क्या हो गया प्राकर्तिक रबड क्या हो गया कम्प्लीट हो गया प्राकर्तिक रबड किसका बहुलक होता है आईसोप्रीम का बहुलक होता है ठीक है बहुत सारी आईसोप्रीम की एकलेगी काईयां जुड़के पोली आईसोप्रीम बनाती है पोली आईसोप्रीम में जो इकाईयां होती है वो दसजार से लेके कहां तक होती है बीसजार तक हो तो ये हो गया प्राकर्तिक रबबड़ अब पुझे कि प्राकर्तिक रबबड किसका बहुलक होता है तो आईसोप्रिन का बहुलक होता है आईसोप्रिन का IOPSC नेम पुझे तो क्या हो जाएगा 2-methyl-1-3-bota-die-a